हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू एसेंड एजूकेशन फ्रेंट्स आज आपके लिए लेकर आया हूं टाइप सपैनर एंट इमेज यूसे यहां पर आपको जो है उनके अधर नेम्स और साथी यूसे आपको विट फिक्चर में यहां पर प्रोवाइड करने वाला हूं पीडियो तो इससे पहले कि मैं आपको टाइपस उप स्पैनर और व inbox बताऊं मैं बताना चाहूं का है इस्त्माल करते हैं जहां पर हम he που को फिक्स बीटोर अन यहां इनको मिल जाते हैं अभ देखिए यहां पर आपका फर्स पं आउता है ऑपन एंड जिसे सिंगल एंड केते है आप जैसा कि देख सकते हैं इसका outlook होता है इसमें one end होता है ठीक है that's why जो है ये single end होता है अब बात करते हैं double end spanner क्योंकि इसमें दोनों side पर आपको end size मिल जाता है तो इसे double end spanner केते हैं ring spanner third point होता है जिसमें कि आपको दोनों side ring type में मिल जाते हैं जिससे कि किसी भी nut को खोला जा सकता है hexagonal और four point है जो कि socket spanner तो इसमें different type of आपको size of जो है आपके spanner देखने को मिल जाते हैं ठीक है तो इस तरीके से यह होता है और box spanner की अगर बात करें तो box में generally होता क्या है कि यहाँ पर आपको दो कि यह पूरा box type हो जाता है बस यहाँ पर end fix कर देंगे और यहाँ पर आप किसी भी handle से जो है इसको open कर सकते हैं ठीक है आपके adjustable spanner जो होते हैं देखिए यहाँ पर आपको जो है यह control करने के लिए ring दिया रहता है controller जिससे की क्या होता है जिससे आप घुमाएंगे move करेंगे तो यह आगे पीछे हो जाता है और इसे के साथ 9th point होता है T socket spanner जिससे की आप देखिए size में यह जो है को shape में T जीए स दिखता है इसमें socket बना रहता है उपर से आप अगड़के open कर सकते हैं अब जो कि आपके 10th point होता है magneto spanner तो देखिए आपको एक ही साथ जो है आपको कहीं सारे जो है आपको spanner different sizes में देखने को मिल जाते हैं इसलिए और इसको जो है magneto spanner कहते हैं अलन की जो आपको पता है जैसे कोई group होता है underground होता है उसमें सी hole रहता है तो वहाँ आप इस Allen की को जो है different sizes में available होते है मार्केट में तो उससे जो है आप open करके बस इसको fix करेंगे और इसके पास में इस पार्ट को गुमा देंगे 12 जो पॉइंट होता है वो होता है जो कि हमारा 14 पॉइंट है chain spanner तो आप ऐसा कि जैसे देख सकते हैं इसमें आपके chain लगी रहती है chain को fix कर दिया जाएगा यहाँ पर पिन लगी रहती है और जहां पर भी होगा बस उससाब से open कर दिया जाता है socket range की बात करेंगे तो socket में आप देख सकते हैं यहाँ पर देखनें को रखने के बाद में आप इसको बार-बार जो आपको डेंग आदुक कर सकते हैं अब बात करते हैं इसके बाद में open करते जा सकते हैं इसके बाद में ratchet spanner व्रिंच जो होते हैं वो कुछ इस तरीके देखिए यहाँ पर आपको open end दे दिया यहाँ पर close end है लेकिन यहाँ पर ratchet type में open कर सकते हैं इस तरीके से इस movement में अब 18 point होता है oil filter व्रिंच तो आप जैसा कि यहाँ पर देख करें द्रिस् Different आऄ 56 करें तो यह भी वही हो गया ठीकेश से इस पैनल भी कह सकते हैं इम्पक्ट आउछ जिसे की एर रिंच और गन्भी क्येते हैं तो आप जैसे कि यहाँ पर ek giample देख सकते हैं कि यहाँ जैसे की नट लगे गे रहते है और आगर वह जांवी रेस्टीस लगी हुई है तो वहाँ पर हम आप जो है इस इंपक्ट व्रिंच का इस्तमाल करते हैं इसमें कंप्रेजर का इस्तमाल करते हैं जिससे जो है काफी हाई इंपक्ट लगता है और जिससे की नट को खोला जा सकता है यह मोस्टली जो है लोकमोटिव कार जो होते हैं उनमें इस् तो आप देख सकते हैं पैडल व्रिंच जो कि पैडल व्रिंच क्या होते हैं उनको कसने के लिए आपको इस तरीके का ये व्रिंच दे दिया जाता है जिससे कि पैडल को कसा जा सकता है इसके अब मंकी व्रिंच जो होता है इसे जो है एड़िस्टिबल इस्पैनर या फिर इस्क्रू स्पैनर भी कहते हैं तो जैसा कि हम देखते हैं पाइपिंग में जैसे कि अगर माल जी जनल को खोलना है या फिर कोई भी पाड को खोलना है ठीक है तो वहाँ पर हम जो है इस मंकी व् वरिंच केते हैं और यह जनरली जो है इस तरीके से सोकेट इसमें कटा रहता है तो फ्रेंड्स में आपको बताना चाहूंगा मैंने टाइप सो प्लायर का एक वीडियो बनाया था उसका लिंक जो है मैं आई बटन में दे दूंगा वहां से आप जो है टाइप सो प्लायर जाता है देनिस के बाद में कस लिया जाएगा है हाँ अगर आपको इसका पीडियाफ चीए तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं यह बी एक में प्लंबर वरिंच होता है और पाइपलाइन के लिए काम में लिया ज सकते हैं थ्रेड़ बोल्ट को इसी के साथ में जो आपका नेक्स पॉइंट होता है वो होता है स्पूड वरिंच या फिर कंस्रक्शन वरिंच तो आप देख सकते हैं यह कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है यह कंट्रोल लगा रहता है यह कुछ एजिस्टिबल टाइप निट होते हैं उसको ओपन करने के लिए खुच इस तरीके सा उविलेबल होता है अब देखे हैं बेसिeld वरिंच के बात करें तो यह होता है यह तो यह आपको कुछ इस तरीके सा तरीके सा अवलेबल होता यह बस यह मूसीरा यहाँ पर आपके drum में जो है fix कर दिया जाता है then उसके बाद में open कर दिया जाता है ठीक है इसके बाद 30 point जो होता है वो armorers wrinch होता है जिससे single piece wrinch भी बोलते हैं यह generally जो है आपके guns repairing के लिए जो है आपको यह अलग-अलग shapes में C type में जो है इसमें slot कटे रहते हैं तो इसे armorers wrinch केते हैं या single piece wrinch केते हैं इसी के साथ में जो आपका 31 point होता है वो होता है dog bone wrinch जिससे dumbbell bell wrinch भी बोलते हैं आम तोर पर जो है यह bike के maintenance के लिए काफी use में लिया जाता है इसका कुछ outlook इस तरीके से देखने पड़ता है बस और 32 point होता है वो होता है drum की जिसे की square holy socket wrinch भी बोलते हैं बस यह इस तरह के आपने देखा होगा drum के जो nut कसे होते हैं कसने के लिए आप इस wrinch का इसमार्ट करते हैं अब 33 point होता है वो होता है बंग व्रेंच जिसे drum plug व्रेंच भी बोलते हैं बस इसमें यह socket कटा रहता है बस द्रम के उपर जो है लगा दिया जाता है देन उसके बाद में open कर लिया जाता है तो वीडियो आई होप कि आपको बहुत ही अच्छी लग रही होगी और 34 point जो होता है वो होता है फेंड क्लच व्रेंच जिसे फ्लेट क्लच व्रेंच भी बोलते हैं दे आर इस्पेशली डि व्रेंच भी बोलते हैं क्योंकि फ्लेट होता है 35 point जो होता है वो था हैमर विरेंच स्डॉचिंग विच भी बोलते हैं या फिसलेज़िंग कौण भी बोलते है आमतोर पे क्या होता है इसको fix कर दिया जाता है दैन उसके बाद कीश क्रता है जिसें क्लूउट इको बना गर की केते हैं या फिर स्टार हेड़ेट की बोलते हैं और इसके लिए जो है आप इस वाले टूल का इस्तमाल करते हैं ठीक है तो यह गुरू होता है और इसके लिए हम इस टूल का इस्तमाल करते हैं 37 पॉइंट होता है वो होता है कौन व्रेंच जिसे कि आप देख सकते हैं साइ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का होता हैं और फैसरी पिलक तो यह जो फिक्स वाली रहती हैं kan तो आप ने देखा होगा कई बार साइकल की जो है यह जो स्ट्रेप्स होती है वह धिली हो जाती तो उनको कसने के लिए जो है आप इस पॉक वरिंच का इस्तमाल करते हैं यह साइकल की जो है इस ट्रिप्स को कसने के लिए काम में लिये जाती है और लास्ट हमारा एंडिंग 41 पॉइंट होता वो हता है इस पैनर वरिंच तो यह कुछ इस तरीके के से देखने को आपको मिल जाता है यह भी वही होता है बस एड्जेस्टिबल कर सकते हैं और इस तरीके से जो है यह काम म नेक्स वीडियो आपको दो दिन बाद मिलेगा